नमस्कार मैं आसी स्पाठक आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षा प्लस में बिहार सिच्छक बढ़ती से एक और ख़वर आपको मिल ले ये बड़ी ख़वर कि जो दच्छता परिक्षा 18 जून को होने वाली है उसके भी बिद्यार्थी फॉर्म को फिल कर सकते हैं अगर 18 जून के विद्यार्थी दक्षता परिक्षा वाले जो सिंपल सी बात है अगर 21.08 तक अगर आपका सीटे चा का एक्जाम क्लीर हो जाता है result आ जाता है तो इन्हें ले लेना चाहिए जैसे इन्होंने दक्षता परिक्षा की बात की गई है तो अगर दक्षता परिक्षा eligible है तो CT8 को भी eligible करना चाहिए यही हमारी मांगे होनी चाहिए ठीके तो जो लोग बिहार में पटना में है वो कही ना कहीं कुछ बच्चे आयोग के सामने इसके लिए परदर्शन कर रहे हैं कि CT8 2023 को मानने किया जाए कि उसके भी बच्चे पॉम को भर सकें आप बात करते हैं कि क्या है यह दक्षता परिक्षा और यह पात्रता परिक्षा से किस प्रकार का भिन है इसमें तो इस पर हम तोड़ा सा परिक्षा आप से करते हैं अगर बात करें यहाँ पर तो दक्षता परिक्षा में सामिल होने वाले 11500 शिक्षारती को भी जीलास्तरी सिक्षक बनने का मौका मिलेगा दक्षता परिक्षा देने वाले सिक्षक चाहे तो BPSC से जारी सिक्षक बरती राज कर्मी सिक्षक परिक्षा के लिए आवेदन कर सकते हैं 18 जून को पत्ना में 22 केंद्रों पर दक्षता परिक्षा होगी ठीक है BPSC ने स्पष्ट किया है कि 31 अगस्तक आवस्यक डिग्री के लिए अभ्यारती की परिच्षा हो जाती है तुब्हे आवेदन कर सकते हैं जाहे सिबाव से अगर ये कहा गया 31 अगस्तक तो अगर सीटेट 2023 31 अगस्तक हो जाता है रिजर्ट आपका आ जाता है तो आप भी वैलिड हुएं तो सीटेट वाले भी आप लोग जो देने वाले हो वो भी फॉर्म जरूर भरना ये कहीं न कहीं मानने हो सकता है ठीक है यह मत करना कि Frame ही मत बरना जब फोर्म आ जाय तो बरना ज़रूर की यह कहीं ने कहीं प्रेस कॉन्फरेंस में प्रेस में बाते बोल रहे हैंतोर इसका मतलब कुछ ना सिक्षकों में से लगबग 12,000 सिक्षक दक्षता परिक्षा उत्तरिण नहीं है ठीक है इनमें से बोला गया है 3.3 लाक में से आपके कि 12,000 सिक्षक जो है वो दक्षता परिक्षा को उत्तरिण नहीं किये हैं ठीक है 12,000 और उन्हें से 722 वैसे हैं जो पहले ही उचुकी तीन बार दक्षता परिक्षा में फेल हैं और यह किसके लिए नियोजित जो आपके टीचर है अगर यह पास नहीं कर पाते हैं यह अंतिंग परिक्षा है नियोजित सिख्षगों की तो उन्हें क्या कर दिया जाएगा अपद से हटा दिया जाएगा ठीक है यह द्यान रखिएगा और यह जो पास कर लेता है ना दक्षता परिच्छा उसके वेतन की वृद्धी भी की जाती है बिहार में जो नियोजी टीचर होते हैं जो नहीं पास किया है नियोजी टीचर में उसकी वेतन की वृद्धी नहीं क कि जाती है कि लगबग यहां बोलाना कुछ सिक्षब को दो बार या कुछ को एक बार फैल हैं लगबग 1500 ऐसे सिक्षब ढ़ी तक है जो पाहली बार दक्षता परिक्षा में सामिल होगे दक्षत पर किसमें उत्रीन होने क्यों जरूरी है यह द्यान कि राष्ज में 2011 में के पहले कब 2011 के पहले सिक्षप की जो TET और CTET या STET उत्रिण नहीं है उन्हें दक्षता परिच्छा पास करनी जरूरी है मतलब जो 2011 के बंदे हैं पीचर एजर लगे हुए हैं वो TET CTET या STET उत्रिण नहीं है अगर आप उत्रिण है तो कोई जरूरत नहीं है तो उन्हें के लिए दक्षता परिच्छा पास करना जरूरी है NCTET के नियम अनुसार बिना सिक्षक पात्रता या दक्षता परिच्छा उत्रिण सिक्षक बने नहीं रह सकते हैं ठीक है बिना दक्षता परिक्षा उत्रुन शिक्षकों को सलाना वेतन व्रिदी का भी लाव नहीं देना का होता है इसमें लगबग 70 प्रतिसे प्रश्ण विश्वस्तु से होंगे और 25 प्रतिसाद सिख्षन कौसल से होंगे मतलब सीडीपी किसे होगा से संबन्नित होगे जबकि 10 प्रतिसत अभी रूची से होगा मनलब रीजनिंग होगा अधिकान स्पर्ष्ण अक्षा आठ तक के पाटक्रम से होगे हल्की कुछ शुप्रशन माधिमिक अस्तर के होंगे दक्षता परिक्षा के पास करने के लिए समान निवर्ग के लिए 45 प्रतिसत और अरक्षित कोटी के लिए 40 प्रतिसत नियुंतंग अंक प्राप्त करना जरूरी है अग तक यह दक्षता परिक्षा आपकी 15 अक्टूबर 2009 में हुई थी इसका नोटिफिकेशन कब आया था वह मैं आपका गॉर्मेंट कर में दिखा दे रहा हूं पीस के जो नोटिफिकेशन थे आपके कि यहां से आप लोग देख लीजी थोड़ा सा कि कि नोटिफिकेशन इसका कब आया था कि इसको देखी कि फाइल नहीं खुल लई है तो मिनट कि अच्छिए इसमें आपका जाना एक डॉकमेंट फाइल एक टेलिग्राम पर मैं सेहर कर दूंगा यह साथ फाइल खुल नहीं रही है कि खुल गई खुल गई ठीक है यह देखिए आप बोला राज शिक्षा सो देवां प्रसिक्षा परिसाद ब्यार पटना जिरोचे दक्षता परिक्षा 2023 के लिए यह प्रेस विग्यप्ति जारी की गई थी यहां पर देखिए ठीक है उसके बास यह बोला गया था अप्लिकेशन फॉर्म इसका फरवरी में था 25-2023 से 11-3 तक था मार्च में और परिक्षा के तिथी थे 23-4 23 अप्रेल साथ यह नहीं हुई अप्रेल में तो अब 18 जून को कराया जा रहा है बोला बीटेट सीटेट उत्री नियोजित सिक्षकों की इस परिक्षा में समलि और आठ के आलोग में नियोजित सिक्षक इस परिक्षा में समलित होने है तू आता धारन करते हैं मतलब जो नियोजित सिक्षक हैं वह ही इसको मतलब उनके लिए है एक तरह से पारंभिक की सिक्षक मुल्लांकन दक्सता परिक्षा में जो सिक्षक पूरो में तीन बार प्रदान किया जा रहा है जो सिक्षक तिनान 234-23 को रविवार को आयोजित परिक्षा में किसी कारवन सम्लित नहीं होते हैं अथ्वा असापल हो जाते हैं तो बिहार नगर पारंभिक सिच्छा नियोजनें सेवा सर्त नियोमाली 2006 और यह था संसोधित 2015 के नुसार नियोजित पारंभिक सिच्छक ठीक है को औसर की गर्णा करते हुए सेवा से हटा दिया जाएगा समझ रहा है अगर यह जो नियोजित सिच्छक है अगर यह दक्षता परिक्षा में नहीं पास होते ही सवाले में तो उनको हटा दिया जाएगा उनके पोस्ट से यह ध्यान रखिएगा और यह 23 अप्रेल को होने वाली थी लेकिन उस समय नहीं हुई तो अब 18 तारिक को 18 जून को यह परिक्षा होनी है तो यह उन नियोजित सिच्छकों के लिए है तो अगर इसको वैलिड मान सकता है कि आप BPSC का जो एक्विट्मेंट है टीचर वाला उसको भर सकते हैं तो सी अंजस के स्थिती में तो मेरा कहना यह मानिया आप लोग कि जो लोग सीटेट देने वाले इस बार वह फॉर्म जरूर भरिएगा अगर आपका रिजल्ट आ जाएगा ना 31 गस से पहले तो आप वैलिड माने जाओगे यह ध्यान रखिएगा चलिए और भी जो जानकारी हमे सभी से विदा लेता हूं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद